Hello everyone, welcome again to learn with dritiman. तो देखिए चैप्टर नंबर नाइन पर हम लोग पहुंच चुके हैं, एट तक हमने complete कर लिया था और आप लोग बहुत अच्छे से पढ़ाई करते हो। कमेंट्स में मैं देखती हूँ कि आप लोग जो भी क्वेश्चन पूछा जाता है बहुत अच्छे से उसका आंसर देते हो। तो ऐसे ही अपने तरीके से ही आंसर जो है वो देते रहिए बहुत ईमानदारी के साथ। तो ऐसा हो जाता है कभी कि मेरे द्वारा जो क्वेश्चन पूछा जाता है कई बार आप लोगों के एग्जाम में वही आ जाता है। तो हर चीज़ पर जो है वो गौर आपको करना है। तैयारी जो है वो इसी को कहते हैं। जरूरी नहीं है कि तैयारी जो है वो केवल इसी चीज़ पर की जाए कि हमें केवल पढ़ना है पढ़ना है, क्वेश्चन के आंसर नहीं देने हैं। क्वेश्चन के आंसर भी आपको देने हैं और चैप्टर भी पढ़ना है और इसके बाद जो क्वेश्चन आंसर होते हैं उनमें भी आपको भाग लेना है कि जैसे मैं क्वेश्चन पूछती हूँ वीडियो को पॉज करिए, आंसर देने की कोशिश करिए। नहीं आता है तो वीडियो को चलाकर देखिए और फिर आंसर देखिए कि कौन सा आंसर दिया गया है, ठीक है। और जो उन बच्चों ने कोर्स लिया हुआ है उन बच्चों को पीडीएफ जो है इसकी मिल जाएगी, ऐसी कोई परेशानी वाली बात नहीं है। जैसे ही चैप्टर complete होते हैं इनकी क्वेश्चन आंसर जो है स्टार्ट हो जाएंगे और test तो आपके लिए ही जाएंगे। जैसे ही कोर्स में कुछ टॉपिक जो है वो complete होते जाएंगे वैसे ही मैं आप लोगों के test भी लेती रहूंगी, जिससे कि आपकी तैयारी और मजबूत हो। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। संविधान निर्माण में राजस्थान का योगदान। हमारे देश विभिन्न राज्यों संस्थाओं के सुव्यवस्थित संचालन के लिए कुछ आवश्यक नियम होते हैं। इन नियमों और कानूनों का आधार हमारा संविधान है। तो संविधान क्या है? संविधान आवश्यक नियमों और कानूनों का क्या है? एक संग्रह है जिनके आधार पर देश या किसी संस्था को संचालित किया जाता है। तो चाहे कोई वो देश हो, कोई संस्था हो, उसको चलाने के लिए कुछ नियम, कुछ कानून होते हैं और इन नियम कानूनों का संग्रह क्या है? संविधान है। अब प्रश्न यह है कि हमारा संविधान कैसे बना? भाई हमारे दिमाग में भी ये चीज आती है कि ये देश जो है जब स्टार्ट हुआ था तो ये कैसे स्टार्ट हुआ होगा, कौन-कौन से लोग जो हैं यहाँ सम्मिलित हुए होंगे जिन्होंने इतना दिमाग लगाया और उसके बाद ये संविधान जो है वो तैयार किया। तो चलिए इसी के बारे में हम पढ़ने वाले हैं कि यहाँ किन-किन लोगों का इसमें महत्वपूर्ण योगदान रहा। सन 1935 में पहली बार आधिकारिक रूप से भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस ने भारत के संविधान निर्माण के लिए एक संविधान सभा बनाने की मांग की। तो सबसे पहले संविधान सभा बनाने की मांग किसने की? भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस ने। कब की?
1935 ईस्वी में, ठीक है। और उसके बाद 1938 में पंडित जवाहरलाल नेहरू ने घोषणा कर दी कि स्वतंत्र भारत के संविधान का निर्माण जो है, जो भी चुनी हुई संविधान सभा के सदस्य होंगे उनके द्वारा किया जाएगा और उसमें कोई बाहरी हस्तक्षेप नहीं होगा, ठीक है। तो मांग 1935 में की गई थी और 1938 में संविधान का निर्माण जो है वो चुनी हुई संविधान सभा द्वारा होगा, ये घोषणा करने वाले थे पंडित जवाहरलाल नेहरू। संविधान सभा। भारत में स्वतंत्रता आंदोलन की तीव्रता को देखते हुए ब्रिटिश सरकार ने अपनी तीन मंत्रियों का एक दल भारत भेजा। तो यहाँ पर भारत में स्वतंत्रता आंदोलन बहुत तेज गति से देखते हुए इसे तो भारत में स्वतंत्रता आंदोलन की तीव्रता को देखते हुए ब्रिटिश सरकार ने तीन मंत्रियों का एक दल जो है वो भारत भेजा, जिसको हम कैबिनेट मिशन के नाम से जानते हैं। तो इस कैबिनेट मिशन में जो तीन सदस्य थे वो कौन थे? लॉर्ड पैथिक लॉरेंस थे, क्रिप्स थे और अलेक्जेंडर थे, ठीक है। तो इन तीनों के नाम भी आप याद रखिएगा। तो ये तीनों जो थे इसी कैबिनेट मिशन, तो ये देखिए ये संविधान सभा के सदस्य हैं। कैबिनेट मिशन की योजना के अनुसार 1946 में संविधान सभा का गठन किया गया। तो अब कैबिनेट मिशन जो जिसमें तीन सदस्य थे, जिसमें लॉर्ड पैथिक लॉरेंस जो अध्यक्ष थे, क्रिप्स थे और अलेक्जेंडर थे, तो इन तीनों का एक दल जो कि 1946 में संविधान सभा का गठन करता है। तो संविधान सभा का अर्थ है जनता के प्रतिनिधियों की वह सभा जो संविधान का निर्माण करती है। संविधान सभा की पहली बैठक 9 दिसंबर 1946 को अस्थायी अध्यक्ष सच्चिदानंद सिन्हा की अध्यक्षता में हुई। तो अब सबसे पहले जो संविधान सभा तो बन गई, लेकिन अब यहाँ पर जो है लीडर कौन होगा, यहाँ पर अध्यक्ष जो है वो कौन होगा जो कि कमान यहाँ इसकी संभालेगा। तो सबसे बुजुर्ग प्राणी जो थे वो कौन थे? सच्चिदानंद सिन्हा, इन्हीं को बैठा दिया गया। तो भाई कोई भी कार्य होता है तो सबसे पहले दिमाग में यही आता है कि ये सबसे बड़े हैं, इनको ही कार्य सौंपा जाए। तो इसी वजह से यहाँ अस्थायी अध्यक्ष जो स्थायी न हो, तो फटाफट से 9 दिसंबर 1946 को पहली बैठक में इन्हें अध्यक्ष बना दिया जाता है। बाद में डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद को संविधान सभा का स्थायी अध्यक्ष चुना जाता है, ठीक है। बाद में स्थायी अध्यक्ष जो है वो चुना जाता है। संविधान सभा ने एक प्रारूप समिति बनाई, यानी कि एक ड्राफ्टिंग कमेटी, जिसके अध्यक्ष जो है वो डॉक्टर भीमराव अंबेडकर थे। कई बार एग्जाम में ये पूछा गया है कि प्रारूप समिति के अध्यक्ष कौन थे? डॉक्टर भीमराव अंबेडकर जी।
13 दिसंबर 1946 को जवाहरलाल नेहरू ने संविधान सभा के सामने उद्देश्य प्रस्ताव जो है वो पेश किया, जिसे हम उद्देशिका के नाम से भी जानते हैं। इन्होंने 13 दिसंबर 1946 को संविधान सभा जो थी उसके सामने उद्देश्य प्रस्ताव प्रस्तुत किया, जिसमें स्वतंत्र भारत के संविधान के मूल आदर्शों की रूपरेखा जो है वो प्रस्तुत की गई। संविधान सभा के सदस्यों ने स्वतंत्रता संग्राम से उपजे आदर्शों को ध्यान में रखते हुए संविधान का निर्माण किया। संविधान निर्माण में देखिए कितना समय लग गया, इन कार्यों को करने में कितना समय लग गया, दो वर्ष ग्यारह माह अठारह दिन का समय लग गया। और संविधान सभा ने आखिरकार 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को संविधान जो है वो बनकर तैयार हो गया और इसे स्वीकार किया गया, लेकिन लागू जो है वह इस दिन नहीं हुआ। तो देखिए 26 जनवरी 1950 को भारत का संविधान जो है वह लागू हुआ और 2015 से प्रतिवर्ष 26 नवंबर को संविधान दिवस जो है वह मनाया जाता है। क्यों मनाया जाता है? क्योंकि देखिए जो अंबेडकर जी हैं उनकी 125वीं जयंती जो है उस वर्ष के रूप में 26 नवंबर 2015 को भारत सरकार द्वारा संपूर्ण भारत में संविधान दिवस जो है वह मनाया गया और इसी वजह से 26 नवंबर को हम अब संविधान दिवस के रूप में मनाते हैं। तो यहाँ पर देखिए पंडित जवाहरलाल नेहरू जो हैं वह संविधान की मूल प्रवृत्ति पर सिग्नेचर कर रहे हैं। संविधान सभा में ब्रिटिश शासन के अधीन प्रांतों के निर्वाचित प्रतिनिधि, देसी रियासतों के मनोनीत प्रतिनिधि ये सम्मिलित थे। संविधान सभा में राजस्थान के ब्रिटिश प्रांत और रियासतों के सदस्य भी सम्मिलित थे। संविधान सभा में राजस्थान के सदस्य। संविधान सभा में गठन के समय राजस्थान अनेक रियासतों में विभाजित था। अजमेर मेरवाड़ा प्रांत सीधे ही ब्रिटिश शासन के अधीन था। तो देखिए राजस्थान से जो है वो कौन-कौन यहाँ पर सम्मिलित होते हैं। एक तो वो सदस्य सम्मिलित होते हैं जो कि राजस्थान के कुछ सदस्य यहाँ जो कि मूल निवासी थे, जो यहाँ रहते थे, यहाँ वास करते थे, और कुछ सदस्य जो दूसरे राज्यों में निवास करते थे, राजस्थान के सदस्य ही, लेकिन राजस्थान की रियासतों में विभिन्न प्रशासनिक पदों पर कार्यरत थे। ठीक है, संविधान सभा के सदस्य राजस्थान के निवासी कौन-कौन थे? तो यहाँ पर कुल मिलाकर संविधान सभा में पंद्रह सदस्य जो है वो शामिल होते हैं, जिसमें देखिए कौन-कौन सी रियासतों से थे, ये चीज आपको याद रखनी है, कई बार एग्जाम में पूछ ली जाती है, या फिर ऐसे भी कई बार पूछा जाता है कि इन चार ऑप्शन में से तीन के इनके नाम दे दिए जाएँ और एक चौथा नाम जो है वो कुछ और दे दिया जाए और पूछा जाए कि इनमें से संविधान सभा का सदस्य राजस्थान में कौन सा नहीं है।
तो आपको वो चुनना होगा। या इस तरीके से पूछा जाएगा कि भाई नाम दे दिए जाएँगे और ये पूछा जाएगा कि, कि माणिक्यलाल वर्मा जो है वो किस रियासत से संबंधित थे, तो ऐसे आपसे पूछा जा सकता है। इस चार्ट को आपको बहुत अच्छे से याद रखना होगा। तो यहाँ सदस्य हैं जो कि राजस्थान के निवासी थे, राजस्थान के निवासी मुकुट बिहारी लाल भार्गव, ये कहाँ के थे? अजमेर मेरवाड़ा के। और माणिक्यलाल वर्मा उदयपुर से थे, जय नारायण व्यास जोधपुर से थे, बलवंत सिंह मेहता उदयपुर से, रामचंद्र उपाध्याय अलवर से थे, दलेल सिंह कोटा से थे, गोकुल लाल असावा शाहपुर भीलवाड़ा से थे, जसवंत सिंह बीकानेर से थे, राज बहादुर भरतपुर से थे, हीरालाल शास्त्री जयपुर से थे और सरदार सिंह खेतड़ी से थे। ठीक है, तो 11 सदस्य ये थे जो कि राजस्थान के मूल निवासी थे और बाकी जो चार सदस्य थे वह राजस्थान के रियासतों में प्रशासनिक अधिकारी थे और ये राजस्थान के बाहर दूसरे राज्यों में रह रहे थे। तो इनमें देखिए सर वी टी कृष्णमाचारी जो कि जयपुर रियासत में प्रशासनिक अधिकारी थे, सी एस वेंकटाचारी जो कि जोधपुर से, सरदार के एम पन्नीकर जो बीकानेर से, सर टी विजय राघवाचार्य उदयपुर से। ठीक है, तो ये भी आप याद रखिएगा। कुल मिलाकर राजस्थान से पंद्रह सदस्य जो है यहाँ शामिल होते हैं। ठीक है, तो ये चीज जो है वो आपको बहुत अच्छे से लर्न कर लेनी है। उसके बाद इनके अतिरिक्त राजस्थान मूल के प्रवासी राजस्थानी प्रभुदयाल हिम्मत सिंह का पश्चिमी बंगाल से, बनारसी दास झुंझुनूवाला बिहार से, पदमपत सिंघानिया उत्तर प्रदेश से संविधान सभा के सदस्य चुने गए। ये क्या थे? यह राजस्थान मूल के प्रवासी थे। ठीक है, प्रवासी सदस्यों के नाम भी पूछा जा सकता है, प्रभुदयाल हिम्मत सिंह, बनारसी दास झुंझुनूवाला और पदमपत सिंघानिया। अब देखिए ये बॉक्स में कुछ दिया हुआ है, यह भी जाने। तो चलिए जान लेते हैं। भारत के संविधान की मूल प्रति में भारत के वैभवशाली इतिहास, परंपरा और संस्कृति को दर्शाने वाले 22 चित्र हैं। इन चित्रों का निर्माण चित्रकार नंदलाल बोस ने किया। राजस्थान के चित्रकार हैं कृपाल सिंह शेखावत, इन्होंने भी इनमें अपना महत्वपूर्ण योगदान दिया। तो इनका नाम पूछा जा सकता है राजस्थान के संदर्भ में, ठीक है, कि कृपाल सिंह शेखावत जो हैं इन्होंने महत्वपूर्ण योगदान दिया था संविधान की मूल प्रति में। संविधान के कुल पृष्ठों का कालांकन कृपाल सिंह शेखावत द्वारा किया गया। प्रस्तुत चित्र शेखावत द्वारा चित्रांकित पृष्ठ का है। अब इसके बाद जो है राजस्थान में संविधान सभा के जो हमने सदस्य पढ़े थे अभी, उनको हम एक एक करके जो है वो नेक्स्ट वीडियो में पढ़ेंगे। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.